Hello friends, welcome to my channel Passion for Greens. आज हम एक ऐसे सुंदर फूल के बारे में बात करेंगे जो साल भर चलने वाला प्लांट है। इसका नाम है Celosia. इसे कई नामों से जाना जाता है, जैसे वूल flower, cockscomb या मोरशंखी आदि। इस प्लांट में अलग अलग रंगों के और अलग अलग शेप में फूल खिलते हैं। तो अगर आप Celosia फूलों के पौधे को अपने घर में लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। इस प्लांट के फूलों में हमें ज़्यादातर तीन तरह की शेप्स देखने को मिलती हैं। एक तो जैसी ये है हमारे ब्रेन की जैसी शेप, और दूसरी है ये कोन टाइप शेप, और तीसरी है ये सबसे कॉमन Cockscomb यानी कि मुर्गे की कलगी की तरह के फूलों वाली शेप। इस प्लांट के जो कोन शेप के फ्लावर्स होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा रंग देखने को मिलते हैं, जैसे येलो, गोल्डन, मजेंटा, रेड वगैरह। फूलों के अलावा इस प्लांट की लीव्स में भी बहुत सुंदर सुंदर रंग देखने को मिलते हैं। देखिए जैसे ये ऑरेंजिश मजेंटा कलर मिक्स होकर कितना सुंदर लग रहा है। Celosia plant के जो फूल होते हैं उनका टेक्सचर भी सब फूलों से एकदम अलग होता है। यह बहुत वेलवेटी टाइप का होता है, जैसे शनील का कपड़ा होता है उस तरह का ये एकदम सॉफ्ट मखमली सा इसका टेक्सचर होता है। इस प्लांट के रख रखाव की बात करें तो सबसे पहले तो सॉइल, इसको बहुत रिच सॉइल चाहिए होती है। इसके लिए आप एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत और डेढ़ हिस्सा खाद का लीजिए। इसमें आप नीम खली और फंजीसाइड भी मिला दीजिए और इस तरह से एक वेल ड्रेन्ड सॉइल आप इस पौधे के लिए तैयार कर सकते हैं। इस प्लांट को ज़्यादा बड़े गमले की ज़रूरत नहीं है, आप इसे इजीली छः से आठ इंच के गमले में लगा सकते हैं और इसकी जो ड्वार्फ वैरायटी है उसे तो और भी छोटे गमले में लगा सकते हैं। क्योंकि यह एक खूबसूरत फूलों वाला पौधा है तो इसे धूप की रिक्वायरमेंट तो रहेगी रहेगी और ये धूप को पसंद भी करता है। सर्दियों की पूरे दिन की धूप में यह प्लांट बहुत खुश रहता है और इसके रंग खूब खिल कर आते हैं। लेकिन गर्मियों में भी इसे तीन से चार घंटे की धूप आराम से दे सकते हैं और इससे इसके फूलों और पत्तियों के जो ब्राइट कलर्स हैं वो बहुत ही देर तक बने रहते हैं। पर इसे बहुत तेज़ धूप भी पसंद नहीं है। तेज़ धूप में इसकी लीव्स और फ्लावर्स के जो कलर्स हैं वो फेड होकर सूख जाते हैं और इसी तरह बहुत सर्दी में भी इस प्लांट को फ्रॉस्ट से बचाना पड़ता है। Celosia plant में जब एक बार फूल खिल जाते हैं तो यह फूल काफ़ी देर तक बने रहते हैं और जब ये फूल सूख जाते हैं इस तरह से तो इन फूलों में ही सीड बन जाते हैं। देखिए इस तरह से आप इसके सीड भी कलेक्ट कर सकते हैं।
ये फूल पूरा सूख गया और इसकी निचले हिस्से में ये जो ड्राई flower सा दिख रहा है, यही इसके सीड्स हैं और इन्हें आप फरवरी या मार्च में आराम से ग्रो कर सकते हैं। वैसे ये सीड्स खुद ब खुद भी हवा से उड़कर आपके आसपास के गमलों में पहुँच जाएँगे और नए नए पौधे आपको कुछ टाइम बाद उगे हुए दिखाई देंगे, जिन्हें आप अपनी मर्ज़ी से रिपॉट भी कर सकते हैं। अब खाद या फर्टिलाइज़र की बात करें तो इसके लिए आपको इस प्लांट को 10 से 15 दिन में एक बार सीवीड, पोटाश और डीएपी आधा आधा चम्मच दो लीटर पानी में मिलाकर लिक्विड खाद बनाकर दे सकते हैं। अगर आप ऑर्गेनिक खाद चाहते हैं तो इसके लिए आप सरसों की खली की लिक्विड खाद भी दे सकते हैं। आप चाहे तो कोई भी कंपोस्ट इसको महीने में एक बार दे सकते हैं। यह प्लांट बहुत ही इजी टू ग्रो है और इसमें किसी भी तरह का कीड़ा या फंगस की शिकायत भी नहीं रहती। बस कभी-कभी ओवर वाटरिंग से इसकी जड़ें सड़ जाती हैं। इसके लिए आप इसमें पानी ध्यान से दें और इसमें फंजीसाइड का स्प्रे करते रहें। इस प्लांट की पानी की रिक्वायरमेंट की बात करें तो इसे रेगुलर पानी की रिक्वायरमेंट रहती है। इसे ज़रूरत से ज़्यादा पानी देने से भी इसकी जड़ों में सड़न पैदा हो जाती है और इसकी मिट्टी को नम रखें आप, लेकिन उसे ज़्यादा गीला ना रखें। पानी देते समय एक बात का ध्यान रखें कि पानी गमले की मिट्टी में दें और इसके फूलों पर पानी ज़्यादा ना रहे ताकि फूलों में किसी तरह की गलन या सड़न ना हो पाए। सो फ्रेंड्स, Celosia एक ऐसा अनूठा और जीवंत पौधा है जिसे आप बगीचे में या हाउस प्लांट के रूप में उगा सकते हैं। इसे मिनिमम केयर की आवश्यकता होती है और इसे ग्रो करना बहुत ही आसान है। इसलिए अगर आप कम रख रखाव वाले लेकिन एक अट्रैक्टिव प्लांट की तलाश में हैं तो इस Celosia plant को आप अपने गार्डन में या अपने कलेक्शन में ज़रूर शामिल कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। So please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.